तो चलिए अब रुख करेंगे चंडीगढ़ का, जहां पर हमारे संवाददाता पवन सिवर ने हरियाणा विधानसभा के अध्यक्ष GyanchandGupta से खास बातचीत की, जरा सुनिए।
हरियाणा विधानसभा का बजट सत्र 5 मार्च को शुरू होगा और अब तैयारियां अंतिम चरण में है। मेरे साथ बातचीत करने के लिए हरियाणा विधानसभा के अध्यक्ष GyanchandGupta हैं। स्पीकर साहब, ये जो तैयारियां हैं वो अंतिम चरण में है। अभी तक विपक्ष की तरफ से कितना बिजनेस दिया गया है और ड्रॉ के जरिए आपने कितने सवाल जो है उनका चयन कर लिया है?
देखिए पवन जी, 5 मार्च से विधानसभा का बजट सत्र शुरू होने जा रहा है और एज पर जो शेड्यूल अभी तक आया है उसके मुताबिक ये बजट सत्र 16 मार्च तक चलेगा। इस सत्र के दौरान जो विभिन्न विषय, जो मुख्य विषय हैं, एक है राज्यपाल जी का अभिभाषण और उसके ऊपर चर्चा। दूसरा विषय है बजट, जो आदरणीय मुख्यमंत्री जी प्रस्तुत करने वाले हैं, और फिर उसके पश्चात बजट पर चर्चा। ये दो मुख्य बिंदु इस सत्र के अंदर रहने वाले हैं। इसके अलावा कई जो हमारे सरकारी बिल हैं वो इंट्रोड्यूस होंगे और अभी तक 7 या 8 बिल हमारे पास आ चुके हैं और अन्य कुछ बिलों की आने की अभी संभावना है। इसके अलावा जो 3 हमारे पास प्राइवेट मेंबर बिल आए हैं, 12 कॉल अटेंशन मोशन आए हैं, एक स्थगन प्रस्ताव आया है। और जहां तक प्रश्नों की बात है, अभी तक 659, 659 प्रश्न तारांकित और गैर तारांकित दोनों प्रकार के आ चुके हैं। और उसके लिए हमने जो पहले 3 दिन हैं, जो 3 कार्य के दिन हैं, पहले दिन क्योंकि जिस दिन राज्यपाल जी का भाषण होता है उस दिन प्रश्नकाल नहीं होता, ये ऐसी परंपरा है। तो उससे अगले 3 दिनों के अंदर हम, हमने ड्रॉ ऑफ लॉट से प्रश्नों की सूची तैयार कर ली है। 3 दिन के अंदर 60 जो है प्रश्न स्टार्ट क्वेश्चन और 60 ही गैर अनस्टार्ड क्वेश्चन जो है वो हम उसके अंदर लेंगे। इसके अलावा जो, जहां तक अभी आपने कहा कि कोई नो कॉन्फिडेंस की बात, अभी तक ऐसा कोई प्रस्ताव विपक्ष की तरफ से आया नहीं है।
जी स्पीकर साहब, हरियाणा की विधानसभा को ई विधानसभा करने के लिए बीते दिनों आपने एक त्रिपक्षीय जो है वो एमओयू साइन किया है और इसी बीच आपने हिमाचल की जो विधानसभा है जो पेपरलेस है और उसका आपने विजिट किया है। आपका ये स्टडी टूर रहा। आप, आपने स्टडी टूर में क्या नोट किया, खासतौर पर आपको वहां किस चीज ने आपको प्रभावित किया सर? और दूसरा, हरियाणा की विधानसभा को तो ई विधानसभा होने में अभी समय लगना है, लेकिन इस बार भी कुछ आप आ, उसका जो आपने हिमाचल के विधानसभा से जो आपने स्टडी किया वहां से कुछ जो देखा है उसका असर यहाँ पर दिखेगा क्या?
निश्चित तौर पर पवन जी, देखिए वैसे तो हमने जो पिछला हमारा सत्र हुआ था उस बजट सत्र के अंदर भी आदरणीय मुख्यमंत्री जी ने, आपको याद होगा कि आई टैब के ऊपर ही वो सारा बजट जो भाषण है वो दिया था और उसका पूरा बजट टैब के ऊपर था। लेकिन ये कोविड का काल आने के कारण ये जो प्रोसेस है वो रुक गया था। अब दोबारा से हमने प्रोसेस शुरू किया है, जिसके तहत हमारा ट्राइपार्टाइट जो एग्रीमेंट है, एमओयू है, वो ministry of parliamentary affairs, government of Haryana और हरियाणा विधानसभा के अंदर ये एग्रीमेंट साइन हो चुका है। और जो हम कल हिमाचल विधानसभा के कार्यशैली को देखने के लिए वहाँ किस प्रकार से कार्य करते हैं विधायक, इस चीज़ को प्रैक्टिकल जान करने के लिए हम पांच विधायकों का एक प्रतिनिधिमंडल कह लीजिए, एक डेलीगेशन कल शिमला में गया था और वहाँ हमने देखा जाकर के, चाहे वो विधानसभा की वर्किंग है, विधानसभा की सेशन को भी अटेंड किया और किस प्रकार से वहाँ विधानसभा को पेपरलेस किया गया है, इसके बारे में सभी जानकारियाँ वहाँ पर ली हैं। और जो उन्होंने ई विधान का सेवा केंद्र एक बनाया हुआ है, उसका भी हमने पर्सनली वहाँ जाकर विजिट करके डेमो देख करके उसकी भी जानकारी ली है। और इसी प्रकार का जो सारा इंफ्रास्ट्रक्चर है, जैसे वहाँ पर इंफ्रा के अंदर हमने एक चीज़ देखी कि जो टेबल है जिसके ऊपर ये सारा सेटअप हमने लगाना है, चाहे वो आईपैड है या कोई और अन्य चीज़ें हैं, वो हाइड्रोलिक था। ज़रूरत पड़ने के ऊपर वो नीचे आ जाता है टेबल, और जब ज़रूरत नहीं होती तो उसको नीचे कर दिया जाता है। इस प्रकार से स्पेसिफिक अरेंजमेंट वहाँ जो विधायकों की सुविधा को देख करके वहाँ पर किया गया। और वहाँ पर आदरणीय जो हमारे वहाँ के राज्यपाल महोदय जी से, आदरणीय मुख्यमंत्री जी से और आदरणीय विधानसभा स्पीकर श्री विपिन सिंह परमार से हमने वहाँ की कार्यशैली के बारे में भी जानकारी ली। और जो उन्होंने बताया कि हर साल लगभग पंद्रह करोड़ रुपए के जो पेपर है, कागज़ है, उसकी बचत होती है। उसके अलावा जो इस कागज़ को बनाने के लिए लगभग छः हजार पेड़ हर साल कटाई करने पड़ते थे, उसके कारण जो पर्यावरण है वो उसके अंदर भी दूषित होता था। ये सारी चीज़ों का फायदा आगे हमें हरियाणा के अंदर भी मिलने वाला है। और जहां तक हमारा टारगेट है इस विधानसभा के अंदर भी और आने वाले छः महीने के अंदर हम ये सारा प्रोसेस पूरा करेंगे। यहाँ विधायक हमारा जो एमएलए हॉस्टल है, एमएलए फ्लैट्स हैं, वहाँ ये ई विधान सेवा केंद्र वहाँ पर जल्दी ही स्थापित किया जाएगा और नेशनल ई विधान एप्लीकेशंस नेवा जो एक संस्था है उसके माध्यम से वहाँ तीन साल तक वो केंद्र ट्रेनिंग के लिए सभी विधायकों के लिए, सभी अधिकारियों के लिए, कर्मचारियों के लिए वो हम वहाँ पर उसको उसमें जाकर के सीखेंगे।
जी स्पीकर साहब, मेरा अंतिम सवाल है आपसे, पंचकुला के डेवलपमेंट पर हरियाणा के मुख्यमंत्री का फोकस नजर आ रहा है। उन्होंने कहा है कि जीरकपुर और मोहाली जो है जिस तरह से डेवलप हुए वैसे पंचकुला डेवलप नहीं हो पाया, इसके चलते उन्होंने कुछ विशेष छूट देने का फैसला किया है। इसके अलावा भी पिछले दिनों की भी बात करें तो मुख्यमंत्री ने पंचकुला के डेवलपमेंट के लिए एक अलग जो है वो प्लान बनाया है। किस तरीके से देखते हैं सर आप अपने विधानसभा क्षेत्र की डेवलपमेंट के इस फैसले को?
देखिए, सबसे पहले तो मैं माननीय प्रधान अपने मुख्यमंत्री जी का आभार व्यक्त करता हूं कि उन्होंने पंचकूला के विकास की दृष्टि से पंचकूला पर फोकस किया है और पंचकूला को विकास करने के लिए, पंचकूला को आगे बढ़ाने के लिए उन्होंने जिस प्रकार से, चाहे वो ईडी है, चाहे वो सीएलयू है या डेवलपमेंटल चार्जेस हैं या अन्य जो कन्वर्जन चार्जेस हैं, उनके अंदर जिस प्रकार से कटौती की है, जिस प्रकार से उन रेट्स को पंजाब के बराबर, मोहाली के बराबर लेकर के आए हैं, तो मैं समझता हूं कि जो डेवलपमेंट के कार्य पंजाब के अंदर, मोहाली के अंदर चल रहे थे, वो डेवलपमेंट के काम पंचकूला के अंदर आएंगे, क्योंकि पंचकूला लॉ एंड ऑर्डर की दृष्टि से एक सेफ सिटी के रूप में जाना जाता है। और जो व्यापारी भी है या जो इंडस्ट्रियलिस्ट है या जो इन्वेस्टर है, चाहे वो इसको हाउसिंग को लेकर के है, इन्वेस्टर जो है वो पंचकूला की ओर आएगा और निश्चित तौर से पंचकूला जल्दी ही विकास की दौड़ में मोहाली से आगे निकलेगा।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया सर बातचीत करने के लिए। हमारे साथ हरियाणा विधानसभा के अध्यक्ष GyanchandGupta थे, जिन्होंने पंचकुला में विशेष छूट जो दी गई है उसको लेकर मुख्यमंत्री का आभार जताया है। साथ ही स्पीकर का ये कहना है कि अब पंचकुला जो है वो विकास की रफ्तार और ज्यादा तेजी के साथ पकड़ेगा। इसके अलावा हरियाणा विधानसभा का जो बजट सत्र शुरू हो रहा है 5 मार्च से, उसको लेकर भी स्पीकर ने तमाम जानकारी दी और ये कहा है कि बजट सत्र को लेकर विधानसभा सचिवालय ने अपनी तैयारियां पूरी तरीके से कर ली है। वीडियो जर्नलिस्ट विजेंद्र सिंह के साथ पवन सिंह, Janta TV, चंडीगढ़।